हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं mix veg upma बनाने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत ज़्यादा हेल्दी है। ये बचे हुए सब्जियों से है। घर में जो थोड़ा थोड़ा सब्ज़ी बच जाता है, उसी से मैंने ये बनाया और ये खाने में बहुत ज़्यादा testy है। यकीन नहीं होता तो आप बना सकते हैं। ये सुबह के भाग दौड़ में ये उपमा ज़रूर आप बना के खाएँ। तो इधर मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। थोड़ा सा मैंने यहाँ चना दाल डाला है। चना दाल के को दो मिनट के लिए मैं फ्राई कर लेती हूँ। दो मिनट हो गया है, अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। यहाँ पर मैंने सर, थोड़ा सा सरसों के दाना डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर करी पत्ता डाला है। बारी बारी से मैं सारे सब्जियों को इसमें डाल दे रही हूँ। पत्ता गोभी पहले मैंने डाला, फिर मैंने प्याज डाला है, गाजर मैंने डाला है, बीन्स डाला है, मटर डाला है और कटा हुआ इसमें शिमला मिर्च और टमाटर भी डाला है और सबको मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। पाँच मिनट तक मैं इसी तरह इसे मिलाते रहूँगी। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर हरा ये मिर्च डाला है और इसे भी मैं मिला लेती हूँ। दो मिनट के लिए मैं ढक्कन से ढक देती हूँ। मैंने ढक्कन हटा दिया, इसमें आधा चम्मच मैंने यहाँ हल्दी डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ गोलकी जीरा का पाउडर डाला है। स्वाद अनुसार मैंने यहाँ नमक डाला है और इसे मिला लेती हूँ। एक कटोरी मैंने यहाँ सूजी डाला है और इसे भी मैं मिला लेती हूँ। सूजी को मैं पाँच मिनट तक मिलाते रहूँगी। तो पाँच मिनट हो गया है, अब मैं एक गिलास इसमें पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिला लेती हूँ।
और इसी तरह इसे मिलाते रहूँगी। तो उपमा हमारा हो गया है। थोड़ा सा मैंने यहाँ चना का दाल डाला है, वो फ्राई किया हुआ मैंने चना का दाल डाला है और थोड़ा सा मैंने बारीक कटा हुआ यहाँ धनिया डाला है और सबको मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो हमारा उपमा बनकर तैयार हो गया है। तो आप इस रेसिपी को घर पर ज़रूर बनाएं। वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.